अगर आप Instagram में अपनी email id नहीं ऐड कर पा रहे हैं और आपके सामने कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है तो आज की इस video में हम जानने वाले हैं ये क्यों आ रहा है लिखा हुआ और इसका आखिर रीज़न क्या है और आप क्यों अपनी email id को ऐड नहीं कर पा रहे हैं और आप किस तरीके से ऐड कर पाएंगे। तो चलिए आज की इस video में मैं आपको ये कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जैसे कि आपको यहाँ पर बता रहे हैं ये फाइव डे यानी कि you can't access, यानी कि जो सेटिंग्स है, यानी कि आप कुछ सेटिंग्स तक यहाँ पर नहीं पहुँच पा रहे हैं, जैसे कि अपनी email id change करना, अपना मोबाइल नंबर चेंज करना। तो ये कब होता है, जैसे कि यहाँ पर उन्होंने बताया भी है, जैसे कि अगर आप एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में या फिर एक मोबाइल में आपकी लॉगिन है और आप वहाँ पर दूसरे लैपटॉप में लॉगिन करने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं और वहाँ पर आप पासवर्ड वगैरह गलत डाल देते हैं, ठीक है, तो ऐसे में ये है कि वहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है या फिर email id है वो वहाँ पर चेंज नहीं होती है कुछ समय के लिए, ठीक है। अब वो होती क्यों नहीं है वो भी चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे कि अगर आपने किसी नए मोबाइल में लॉगिन कर रखा है, ठीक है, यानी कि आज ही लॉगिन किया है और आप वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर चेंज कर रहे हैं या फिर email id change कर रहे हैं, तो ऐसे में ये लगता है कि आखिर गूगल को कि यहाँ पर कोई नया व्यक्ति है और उसने दूसरे मोबाइल में यानी कि आईडी को लॉगिन कर लिया है, उसके बाद में वहाँ पर वो सारी चीज़ों को चेंज कर रहा है, ठीक है। हो सकता है अगर आपसे कई बार पासवर्ड भी यहाँ पर गलत पड़ जाता है तब भी इस तरीके की प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। अगर इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको चार से पाँच दिन यहाँ पर वेट कर लेना है और उसके बाद में ये प्रॉब्लम हट जाएगी और आप सारी जो सेटिंग्स तक है वो आप अपनी पहुंच बना पाएंगे और सारी सेटिंग्स को आप खुद से मैनेज कर पाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आखिर हमें Instagram में अपनी email ID mobile number add करना है। तो मैं यहाँ से सिंपली इसे कट कर देता हूँ। मैं यहाँ पर कर लेता हूँ अपना Instagram ओपन, ठीक है। मैंने यहाँ पर अपना Instagram ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे प्रोफाइल का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है जैसे कि प्रोफेशनल डैशबोर्ड, ठीक है। अगर आपका भी यहाँ पर आ रहा है प्रोफेशनल डैशबोर्ड तो ये है कि इस जो Instagram आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड आपका दिख रहा है तो इसका मतलब आपका एक बिजनेस है, ठीक है। तो बिजनेस का मतलब ये होता है कि आप इसमें मोनेटाइजेशन के जो फीचर्स हैं वो आपने यहाँ पर इनेबल कर रखे हैं कुछ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर जैसे कि मोनेटाइजेशन एक्टिविटी और यहाँ पर गिफ्ट पे आउट एड टूल्स और आपको यहाँ पर पार्टनरशिप ऐड और आपको ब्रांड कनेक्ट, तो ये आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, जो कि आप यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं Instagram से, ठीक है। इस पर मैंने पहले ही video बना दिया कि आप Instagram से पैसे किस तरीके से कमा सकते हैं। अगर आपने वो video नहीं देखी तो उसकी लिंक आपको video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस video को आप वहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर थ्री लाइन पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे से आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पर मिल जाएगा पर्सनल डिटेल। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जैसे कि कॉन्टैक्ट, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा ऐड नाउ, ठीक है, कॉन्टैक्ट, इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सिंपली क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगी, जैसे कि ऐड मोबाइल नंबर और इसी के साथ में ऐड email id, ठीक है। तो आप यहाँ पर email id ऐड करना चाहते हैं तो आप email id पे सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी email id एंटर कर देना है। तो चलिए मैं अपनी email id यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपनी email id एंटर कर दिया है। उसके बाद में मैं यहाँ पर सिंपली बैक करूँगा और उसके बाद में यहाँ पर सिंपली टिक करूँगा और यहाँ पर हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे तो हमारी email id पर एक वन टाइम यानी कि ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पर एंटर कर देना है। तो चलिए हम यहाँ से कट करते हैं और अपनी email id पे जाते हैं। यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया। उसके बाद में नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। तो जो कि हमारी email id पे यहाँ पर ये वन टाइम पासवर्ड यहाँ पर चला गया था और हमने यहाँ पर एंटर कर दिया। उसके बाद में हम बैक करेंगे और जो हमारी email id है वो यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो इस तरीके से आप अपनी न्यू email id यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप किसी भी email id को हटाना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल तरीके से उसे हटा सकते हैं। आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल गया है डिलीट, ठीक है। तो आपको यहाँ पर डिलीट पर सिंपली क्लिक करना है और फिर डिलीट पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको अपनी आईडी का पासवर्ड डालना है। पासवर्ड आप भूल गए हैं तो आप उसे रीसेट कर सकते हैं। तरीके से आप अपनी एक न्यू email id ऐड कर सकते हैं, मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं और यहीं से ही आप अपनी email id को हटा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको सारी बातें सब कुछ समझ में आ गई होंगी। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।